हम इस वीडियो में कक्षा दस आपका अध्याय आठ और आपके पाठ का नाम है जीव जनन कैसे करते हैं। तो इसके जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं जिसे एमपी बोर्ड ने दिए हैं तो उन सभी को हम सिर्फ इसी एक वीडियो में आ, समझ लेते हैं, उनके उत्तर जान लेते हैं। तो चलो देखते हैं। आपके सामने पहला प्रश्न है कि अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। तो अलैंगिक जनन जो है मुकुलन द्वारा किसमें होता है? तो ईस्ट में होता है। इसके अलावा हाइड्रा में भी होता है, ठीक है। तो आप परीक्षाओं तक ध्यान रखना, हाइड्रा भी परीक्षा में आ सकता है। अब है निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो आपको इन विकल्प से यह देखना है कि मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। तो आपको यह पता होना चाहिए कि मादा जनन तंत्र के भाग कौन-कौन से होते हैं। तो वो अंडाशय से होता है, क्योंकि अंडाशय से अंडा बनता है और वह अंडवाहिनी के द्वारा गर्भाशय में पहुंच जाता है, ठीक है। गर्भाशय में पहुंच जाता है तो गर्भाशय तो होता ही है, इसमें भ्रूण का विकास होता है। शुक्रवाहिका, तो शुक्रवाहिका देखो नहीं होती है। शुक्रवाहिका नलिका जो है पुरुषों में होती है। किसमें होती है? पुरुषों में। और डिंबवाहिनी बता दिया, डिंबवाहिनी माने अंडवाहिनी, ठीक है। तो चित्र के द्वारा आपको अच्छे से समझ में आ रहा है कि जो तीन पार्ट हैं वो मादा जनन तंत्र के हैं, बचा आपका एक शुक्रवाहिका, तो ये पुरुष जनन तंत्र का भाग है, ठीक है। मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। आपको इस तरह से प्रश्न देखना है और ध्यान रखो, परीक्षा में क्या है, प्रश्न घुमा देते हैं, आपको ध्यान से उसे समझना है। अब है पराग कोश में होते हैं, तो पराग कोश, कोश माने होता है थैला, तो पराग कोश, तो पराग कोश के कोश में क्या होंगे? परागकण होंगे। पराग कोश में क्या होंगे? पराग कोश में परागकण होते हैं। और यह पुष्प के नरजनन भाग हैं। क्या? परागकण, परागकोश, पुंकेसर, हाँ, ध्यान रखें आप, पुष्प के नरजनन भाग होते हैं परागकोश, परागकण और पुंकेसर, ठीक है। तो चित्र में स्पष्ट दिख रहा है यह पुष्प का नरजनन भाग है, ठीक है। तो इसे आप ध्यान रखें। और पुष्प का जो मादा भाग होता है उसे अपन अंडप बोलते हैं, अंडप, ठीक है। और उसका नाम स्त्री केसर भी होता है, पिस्टिल भी होता है, इसे भी आप ध्यान रखें।
अब है नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन की क्रिया कहलाती है। तो सही उत्तर है आपका निषेचन। और यह प्रश्न दो नंबर में भी आ जाता है, इसलिए आप इसे अच्छे से याद करें। परीक्षा में इस तरह से आता है कि निषेचन किसे कहते हैं, तो आपको लिखना होता है नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन की क्रिया निषेचन कहलाती है। इसके बाद जाइगोट बनता है और जाइगोट से भ्रूण बनता है। अब है अंडप का शीर्ष भाग क्या कहलाता है? आप जानते ही हैं पुष्प का मादा भाग जो होता है वो अंडप होता है, इसे अपन पिस्टिल कहते हैं। तो इसका जो शीर्ष भाग होता है, इसका जो सिर भाग होता है वो क्या कहलाता है? वर्तिकाग्र। ठीक है, वर्ती का अग्रभाग, वर्तिकाग्र। अगर आप शब्द से भी उत्तर निकालना चाहते हैं तो उत्तर आपका आ जाता है। तो अंडप का शीर्ष भाग क्या कहलाता है? वर्तिकाग्र। अब है अलैंगिक प्रजनन होता है, तो अलैंगिक प्रजनन होता है दाब लगाना, लेयरिंग करना। ठीक है, तो आपको अच्छे से याद करना है अलैंगिक प्रजनन की विधियां कितनी होती हैं। ठीक है, तो अच्छे से आप इसे याद करें। अब है मानव में निषेचन कहाँ होता है? अभी अपन देखो क्या चर्चा कर रहे थे, अपन चर्चा कर रहे थे कि अंडाशय से अंडा बना और अंडवाहिनी के द्वारा वो गर्भाशय में पहुंचना चाहता है। गर्भाशय में पहुंचे उसके पहले ही अंडवाहिनी में शुक्राणु पहुंच जाता है, तो शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिल जाती है और निषेचन हो जाता है। तो कहाँ होता है? अंडवाहिनी में होता है। आपको उत्तर अच्छे से याद हो गया है। अब है पुष्प के कितने भाग होते हैं? तो पुष्प के चार भाग होते हैं, बाह्य दलपुंज, दलपुंज और पुंकेसर और आपका अंडप। चित्र में अच्छे से दिख रहे हैं। पुष्प का जो नर भाग होता है उसे स्टेमन कहते हैं अंग्रेजी में, ठीक है, और पुष्प का जो मादा भाग होता है उसे अपन कार्पल कहते हैं, या हिंदी में कहें अंडप। ठीक है, अब है बीजांड निर्माण करता है, तो बीजांड निर्माण करता है बीज का। इसके अलावा यह भी पूछा जाता है कि अंडाशय से क्या बनता है, तो अंडाशय से फल बनता है।
अब है सजीवों में अपने ही समान आकृति रूप के नए जीवों को उत्पन्न करने की क्षमता क्या कहलाती है? जनन कहलाती है। और दो नंबर में पूछा भी जाता है जनन किसे कहते हैं। तो देखो आपको यह लिखना है परीक्षा में, जनन जीवधारियों की वह क्रिया है जिसके द्वारा वह जीवधारी अपनी जैसी नई संतति उत्पन्न करते हैं, जनन कहते हैं। अब है देखो डॉट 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 प्रजनन विधि निम्न श्रेणी के जीवों में पाई जाती है। तो आपसे पूछा है कि जो निम्न श्रेणी के जीव हैं, निम्न श्रेणी के जीव ऐसे आपका अमीबा है, ठीक है, इस तरह के निम्न श्रेणी के जीव होते हैं, इनमें प्रजनन की कौन सी विधि पाई जाती है? देखो दो ही विधियां होती हैं, एक अलैंगिक एक लैंगिक, ठीक है, तो उनमें जो है अलैंगिक प्रजनन विधि पाई जाती है। अब है जंतु के आकार एवं आयतन का स्थायी विकास डॉट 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 कहलाता है। तो देखो जंतु के आकार एवं आयतन का स्थायी विकास वृद्धि कहलाता है। ये हमारा विकास हुआ है, वृद्धि हुई हमारी, ये आपको दिख रहा है। अब है लैंगिक प्रजनन से डॉट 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 का निर्माण होता है। तो देखो लैंगिक प्रजनन से, लैंगिक प्रजनन होता क्या है, जिसमें दो विपरीत जनक भाग लेते हैं, एक नर हो एक मादा हो, तभी तो लैंगिक प्रजनन होगा, ठीक है। तो जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में मिल जाते हैं, क्या मिल रहा है आपस में? युग्मक मिल रहे हैं ना, मिल रहे, तो उसे क्या बोलेंगे? युग्म बोलेंगे, युग्मनज बोलेंगे, तो वो युग्मनज बन जाता है, ठीक है। तो अपन को लिखना है लैंगिक प्रजनन से युग्मनज का निर्माण होता है। अब है पौधे में लंबाई की वृद्धि को डॉट डॉट यंत्र की सहायता से मापा जाता है। तो जो पौधों की लंबाई में वृद्धि होती है अपन को दिखती नहीं है, ठीक है। अगर इसको देखना है तो आपको ऑक्जेनोमीटर यंत्र खरीदना होगा, उससे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर अपन को क्या भरना है? ऑक्जेनोमीटर। पौधे में लंबाई की वृद्धि को ऑक्जेनोमीटर यंत्र की सहायता से मापा जाता है। अब है भ्रूण में डॉट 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 वृद्धि होती है, तो भ्रूण में अंकगणितीय व ज्यामितीय वृद्धि होती है। भ्रूण में अंकगणितीय व ज्यामितीय वृद्धि होती है। अब है पादपों में वृद्धि होती है, तो पादपों में अपरिमित वृद्धि होती है। पादपों में कैसी वृद्धि होती है? पादपों में अपरिमित वृद्धि होती है।
अब है वृषण का कार्य डॉट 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 को उत्पन्न करना है। तो देखो जो वृषण होते हैं पुरुषों में होते हैं, और बेटा कितने होते हैं? दो होते हैं, आप सभी जानते हैं। और होते कहाँ हैं? उदर गुहा के बाहर होते हैं। ठीक है बच्चों, वृषण कहाँ होते हैं? पुरुषों में होते हैं। कितने होते हैं? दो होते हैं। कहाँ होते हैं? उदर गुहा के बाहर होते हैं। इनका काम क्या है? इनका काम है शुक्राणुओं को निर्माण करना, शुक्राणुओं को उत्पन्न करना। अब है मादा में अंडाशय की संख्या होती है। तो बच्चों हमने सबसे पहले आपने देखा होगा, हमने आपको एक चित्र दिखाया था, उसमें दाएं और बाएं तरफ, गर्भाशय के दाएं तरफ और बाएं तरफ दो अंडाशय थे, उनसे क्या अंडा बनता है, क्या बनता है? अंडा बनता है। ठीक है, तो कितने अंडाशय थे? दो अंडाशय थे। तो आपको ध्यान आ गया, मादा में अंडाशय की संख्या दो होती है। अब है मादा मनुष्य में यौवनावस्था कब प्रारंभ होती है? तो उत्तर है बारह से चौदह वर्ष की उम्र से प्रारंभ होती है। अब है प्रजनन किसे कहते हैं? तो बच्चों हमने आपको अभी बताया था प्रजनन किसे कहते हैं। प्रजनन जीवधारियों, अब जीवधारी देखो बच्चे अपन भी होते हैं, मतलब अपन जीव होते हैं और पौधे भी होते हैं। ठीक है, तो प्रजनन जीवधारियों की वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा वह अपनी जैसी नई संतति उत्पन्न करते हैं, प्रजनन कहते हैं। अब है अलैंगिक प्रजनन का एक उदाहरण दीजिए, आपसे एक पूछा है तो लिख दें आप अमीबा। अब है बच्चों आपके सामने नर में वृषण की संख्या होती है तो दो होती है। अब है बच्चों मादा में अंडाणुओं का निर्माण कहाँ होता है? तो मादा में अंडाणुओं का निर्माण अंडाशय में होता है, अभी अपन इस पर बात कर रहे थे। अब है एक कोशिकीय जीव जैसे अमीबा में कौन सा प्रजनन होता है? तो बच्चों अमीबा में अलैंगिक प्रजनन होता है। और कैसे होता है? द्विखंडन द्वारा। तो देखो बच्चों यहाँ पर जो अमीबा है वो धीरे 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 दो भागों में टूट जाता है और दो अमीबा बन जाते हैं। अब है पुष्प के नर जननांगों के नाम लिखिए। तो पुंकेसर हो गया आपका, परागकोश हो गया, परागकण हो गया है। ठीक है, तो आपको लिखना है पुंकेसर, परागकोश व परागकण।
अब है बेटा डीएनए का पूरा नाम क्या है? डीएनए तो डी से है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल। डीएनए का पूरा नाम है बेटा डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल। अब है हाइड्रा में प्रजनन किस विधि के द्वारा होता है? तो बच्चों देखो, हमने आपसे चर्चा की थी पहले के जो ईस्ट है उसमें प्रजनन मुकुलन द्वारा होता है। वहाँ हमने आप सबको बताया था कि हाइड्रा में भी मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है, ठीक है। तो आपसे पूछा है देखो हाइड्रा में प्रजनन किस विधि के द्वारा होता है, तो आपको लिखना है मुकुलन द्वारा होता है। देखो जो आपका पहले हाइड्रा दिख रहा है उसमें मुकुल बन जाता है और धीरे धीरे यह मुकुल अलग हो जाता है और एक नया हाइड्रा बन जाता है। अब है पुनरुद्भवन द्वारा प्रजनन किस जीव में होता है? तो प्लेनेरिया में होता है। तो बच्चों क्या है, प्लेनेरिया जो है एक प्रकार का जीव है, उसको अगर आपने चाकू से तीन भागों में काट दिया, पांच भागों में काट दिया, तो आप देखेंगे प्रत्येक कटे भाग से एक नया प्लेनेरिया बन जाता है। इसे कहते हैं अपन पुनरुद्भवन। तो पुनरुद्भवन द्वारा प्रजनन किस जीव में होता है? तो आपको लिखना है प्लेनेरिया में। अब है बच्चों, मनुष्य में वृषण उदर गुहा के बाहर पाए जाते हैं, अभी हमने आपको बताया भी था और आपको समझ में भी आ गया है। अब है जब कोई कोशिका जनन करती है तो उसके डॉट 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 में भिन्नता आ जाती है। तो यहाँ आपको भरना है डीएनए में भिन्नता आ जाती है। डीएनए का पूरा नाम क्या होता है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड कहें या फिर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। तो आपका उत्तर क्या हो गया है? जब कोई कोशिका जनन करती है तो उसके डीएनए में भिन्नता आ जाती है। बच्चों, हमने बहुत अच्छी तरह से विकल्प प्रश्नों के उत्तर जान लिए हैं और अब हम आपको तीन नंबर वाले प्रश्नों के उत्तर बताने जा रहे हैं, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।